Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पे पेज वाइज डिस्कशन करते हैं। हर एक पर्टिकुलर पेज को कंप्लीट UPSC PRELIMS और MAINS के बेसिस पर डिटेल में जारी किया जाता है। बात करते हैं आज के नोट्स की। हम नोट्स कैसे शेयर करते हैं पूरे न्यूज़पेपर में हमारे काम की जो न्यूज़ हैं, जो भी पॉइंट रहेगा ग्रीन वाला, रेड वाला, ये हाईलाइट हम ऑलरेडी कर चुके होते हैं और उसके बाद नोट्स प्रिपेयर करके देते हैं। तो सबसे पहला हमारा सेक्शन रहता है आज के न्यूज़पेपर में जितने भी नोट्स आए हैं कौन-कौन से UPSC के लिए रेलिवेंट हैं विथ रिस्पेक्ट टू PRELIMS और MAINS, राइट। तो 7 जनवरी 2021 के नोट्स को हम देख लेते हैं। ईडब्ल्यूएस कोटा बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहा है अभी भी, और सेंटर का क्या रिकमेंडेशन है वो भी डिस्कस करेंगे, और कौन से आर्टिकल को ये डिस्ट्रॉय करता है या डिस्ट्रॉय तो नहीं कहूँगा मैं, किस में सुधार जाता है, किस में अमेंडमेंट की ज़रूरत है। एफसीआरए को जानेंगे, 2010 का बिल है। क्योलाडियो नेशनल पार्क, इसके बारे में डिटेल में हम जानेंगे। क्योलाडियो नेशनल पार्क क्या होता है। इस नेशनल पार्क के बहुत सारे ऐसे हैं जो PRELIMS में पूछे जा सकते हैं। हर चीज़ को हमने डिटेल में डिस्कस किया है। महिलाओं की एज, जो शादी की उम्र है 18 से 21 साल करने की बात की गई है, तो इसको MAINS के बेसिस पर हम डिस्कस करेंगे। पूरा MAINS के बेसिस पर डिटेल में जानेंगे कि क्या इसके पीछे आ, कारण रहे हैं, पार्टी या अभी की सरकार ऐसा बिल लाने की क्यों आ, सोच रही है, राइट। इन सब के बारे में डिटेल में जानेंगे। सबसे पहला हिंदू मैरिज एक्ट कब आया, इसको भी डिटेल में हम जानेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अवेयरनेस प्रोग्राम की कि किस तरह से महिलाओं के लिए और विमेंस से रिलेटेड जितनी भी स्कीम है उसकी मैं आज लिस्ट दे दूंगा, ताकि अब कभी भी विमेंस से रिलेटेड टॉपिक आ गया, उज्ज्वला स्कीम, बहुत सारी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम, तो विमेंस स्पेसिफिक स्कीम भी मैं मेंशन कर दूंगा। नाउ देखिए जो ये स्कीम है पर्टिकुलर, ये 10 स्कीम है। Mahila Shakti Kendra, mission for protection and empowerment for women, universalisation of women helpline, she box, Swadhar Grih, ठीक है, ये सब इंक्लूड होंगे। बट विदाउट मूविंग फर्दर आप टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं at the rate PR publication को, आ, इसको ज्वाइन कर लें, यहीं पर डेली आंसर राइटिंग की जाती है। बट साथ ही साथ ऑल ओवर इंडिया की अगर मैं बात करूं, अफोर्डेबल प्राइसेस, बेटर सिलेक्शन की अगर बात करूं UPSC में, आ, और सभी सब्जेक्ट एक ही टीचर ऑल ओवर इंडिया में जो पढ़ाता है वो आपको PR PUBLICATION में ही मिलेंगे। मेरे ही द्वारा current affair, history, geography, polity, economics, वो सब मैं ही आपको स्पेसिफिक वीडियो दूंगा। ना बात करते हैं कौन से पेड प्लान्स आप ले सकते हैं। ईयरली प्लान 499 रुपीज़ का, डेट वाइज करंट नोट्स, ये सब इंक्लूड होंगे। एंड्रॉयड फ़ोन वाले Android mobile application PR PUBLICATION भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से भी ले सकते हैं पैक। पर डायरेक्टली आप गूगल पे फ़ोन पे करेंगे तो वो डायरेक्ट इंटरेक्ट होगा और हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट आपसे कर सकते हैं।
तीनों प्लान ट्रिपल नाइन में अवेल कर सकते हैं, सिर्फ ईयरली प्लान फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। और Guaranteed 60 batch जो UPSC कंप्लीट पैकेज है जिसमें ये सब तीनों इंक्लूड भी होंगे, ठीक है। ये अभी का प्राइस ढाई हज़ार चल रहा है, बट डिस्काउंट रेट में हम अभी भी अवेल आपको करवा रहे हैं, राइट। तो वन फोर नाइन नाइन में आप इसीलिए Guaranteed 60 batch को ज्वाइन कर सकते हैं। नाउ स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। सबसे पहले न्यूज़ है, government says eight lakh E W S cap derived after study. Supreme court ने थर्सडे को <clears throat> ये देखा कि यूनियन गवर्नमेंट ने एट लाख रुपीस फिक्स कर दी और केंद्र सरकार ये कहती है कि ये जो हम रिपोर्ट लेके आए हैं, ये जो पर्टिकुलर, तो पर्टिकुलर इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने दूसरा ऑफिशियल स्टेटमेंट ये भी दिया कि हमने एक कमेटी बनाई थी, committee means group of people बनाए थे जिन्होंने इस पर स्टडी की है पॉइंट्स में, और उन्होंने फिक्स किया है कि आठ लाख जिसकी एनुअल सैलरी, एक साल की सैलरी आठ लाख से कम है जिस फैमिली की, उसको ई डब्ल्यू एस सेक्शन के अंदर आरक्षण मिलेगा। ई डब्ल्यू एस क्या है? इकोनॉमिक वीकर सेक्शन। हमारे संविधान में चेंज हुआ कि ओ बी सी के साथ, ओ बी सी को तो रिजर्वेशन मिलता था, बट ऐसे लोगों का क्या जो आर्थिक रूप पर, सामाजिक रूप पर पिछड़े हैं, तो उनके लिए संविधान में one hundred and thirty, one hundred third, ठीक है, मतलब एक सौ तीनवां अमेंडमेंट एक्ट लाया गया जिसने इंट्रोड्यूस किया ई डब्ल्यू एस को, जो कब से चौदह जनवरी दो हज़ार उन्नीस से लागू हुआ। ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब ई डब्ल्यू एस के बारे में मैं बात करूं, ई डब्ल्यू एस और कुछ नहीं है बल्कि जो आर्थिक रूप पे, मतलब जिनको इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है उनको रिजर्वेशन देना पढ़ाई में, जॉब में, ठीक है। तो इसको ये कहते हैं। अभी कभी कभी क्या होता है, आप पीसीएस के एग्ज़ाम भरते हैं या UPSC का एग्ज़ाम भर रहे हो तो उसमें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी आ जाती है, ठीक है, आ जाती है। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप उसको फुलफिल कर सकते हैं। तो हमेशा यही, यही याद रखना। तो ग्रुप ऑफ पीपल है और कमेटी, कमेटी का नाम आपको जानने की यहाँ पर जरूरत नहीं है क्योंकि वो ग्रुप ऑफ पीपल जैसे मैंने इनिशियल में बोला। The committee formed by the government to review eight lakh limit in its report on December 31 maintained that 8 lakh threshold fixed to identify EWS was not a mechanical adoption of OBC creamy layer cutoff. यहाँ पर कमेटी ने यह भी बोला पर्टिकुलर, देखिए सुप्रीम कोर्ट तो ये चौंक रही है कि अचानक से ही मतलब सडन स्टडी कैसे, क्योंकि केंद्र सरकार का आपने रवैया अभी देखा होगा, बहुत सारे ऐसे बिल हैं जो बिना डिस्कशन के, बिना कमेटी के, बिना स्टैंडिंग कमेटी के पास पास हुए, बिना कंसल्टेशन के लोग पास कर दे रहे हैं। एग्जाम्पल है किसान, आ, ये आ, किसान का वो बिल है, अभी वो हटा भी दिया गया, ठीक है। तो इसी के बेसिस पर सुप्रीम कोर्ट अभी चेक कर रही है कि आपने कैसे कर दिया। बट केंद्र सरकार का भी ऑफिशियल स्टेटमेंट है कि हमने एक कमेटी बनाई, बट हमें UPSC के लिए ये याद नहीं रखना कि कमेटी बनाई है या क्या है, कितना लिमिट है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आठ लाख है, ठीक है। अब जब भी बात आती है कि ऐसे रिजर्वेशन की, तो ई डब्ल्यू एस कोटा के बारे में PRELIMS से आपसे ये पूछा जा सकता है एनालिटिकल थिंकिंग कि ई डब्ल्यू एस में अगर आरक्षण दिया जाएगा तो कौन-कौन से संविधान के आर्टिकल अनुच्छेद में चेंजेस आएंगे। सबसे पहला आर्टिकल पंद्रह का क्लॉज सिक्स इसमें ऐड किया जाएगा, सिक्सटीन सिक्स। देखो सिक्सटीन पहले से है, वन टू थ्री फोर प्रोविजन है, जब बाद में कुछ चीज़ ऐड किया जाता है संविधान में तो ऐसे क्लॉज सिक्स ब्रैकेट के अंदर ए बी सी डी ऐसे लगा देते हैं। जब भी आप ऐसे देखोगे वो बाद में ऐड किए होंगे, राइट। और it was enacted to promote the welfare of the poor not covered by 50% reservation policy for S C, S T and socially educationally backward class. ये इनेबल करता है सेंटर और स्टेट को कि आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की लोगों को आरक्षण दें। नेक्स्ट हम बात करते हैं टी डी डी और Ramakrishna Mission lose F C R A nod. Tirumala Tirupati Devasthanam, the Ramakrishna Mission and the Shri Sai Baba Sansthan Trust Shirdi में जो हैं, और ऐसी न जाने 6000 से ज़्यादा एन जी ओ हैं जिनको एफ सी आर ए का रजिस्ट्रेशन रिन्यू कराने पर मुश्किल आई। अब जब ये रिन्यू नहीं कर पाए, एफ सी आर ए का रजिस्ट्रेशन इनके साथ नहीं हो पाया, तब क्या भाई साहब? The F C R A registration is mandatory for receiving foreign funds. F C R A registration क्या होगा? पर्टिकुलर फॉरेन फंड को रिसीव करने के लिए होगा, राइट। तो हम बात करते हैं एफ सी आर ए की फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010। सबसे पहला पॉइंट तो 2010 आपको याद रखना है। UPSC general studies paper 2 में government policies and intervention for development in various sector के अंदर ये पूछा जाएगा। दूसरा, साथ ही साथ में मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस भी जहां पर आते हैं एफ सी आर ए वहां से रिलेटेड रहता है। आप कहेंगे ऐसा कैसे सर? मैं कहूँगा बहुत सिंपल सी बात है। कोई एन जी ओ है, सपोज मान के चलो रामकृष्ण मिशन ही है मान के चलो, मैं उसका नाम नहीं लूँगा बट रिन्यूअल उसका नहीं हुआ है, बट कोई एक्स एन जी ओ है जिसको पाकिस्तान से फंडिंग आ रही है और वो एन जी ओ इंडिया रजिस्टर्ड है, पाकिस्तान से, रशिया से, यू एस ए से फंडिंग आ रही है, तो उसको एफ सी आर ए के अंदर रजिस्टर कराना पड़ेगा। बट फंडिंग आ रही है 1000 करोड़ रुपए, उसमें से 1000 करोड़ रुपए में से वो 500 करोड़ रुपए वेपन बनाने में यूज़ कर दे रहे हैं और भारत में टेररिज्म फैला रहे हैं। तो इस केस में मतलब पैसा किसको लिए गया? पैसा तो गया कि बच्चों, जो अनाथ बच्चे हैं उनको, उनको दाल दे दो, उनको शिक्षा दो, इन सब पे पैसा गया। बट पैसा यूज़ कहाँ करा जा रहा है? बम बनाने में। तो उसी को कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब यही होता है कि पर्पज़ किसी दूसरे पर्पज़ से, ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो यही आ रहा है कि यार बच्चों की शिक्षा के लिए हम काम कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर आप आधा पैसा बम बनाने में यूज़ कर दे रहे हैं, तो इसे को डायरेक्टली मनी लॉन्ड्रिंग के केसे कहते हैं। दूसरा एग्जाम्पल, जब कोई भी एक्स पर्सन बैंक से लोन लेता है 500 करोड़ रुपए, चलो 500 रुपये लेता है, कहता है कि मुझे सर बीएससी करनी है, मुझे शिक्षा ये स्टडी लोन चाहिए, ऐसा बोल देगा वो। बैंक कहेगा ठीक है चलो लो लोन ले लो, बट आप क्या कर रहे हो, गैम्बलिंग जा रहे हो, मतलब एक्स पर्सन गैम्बलिंग, आप नहीं कोई एक्स पर्सन गैम्बल कर रहा है उन पैसों का, तो उसी को भी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में आएगा। तो समझ में आ गया 2010 का एक्ट, और जितने भी एनजीओ को फॉरेन फंडिंग चाहिए होगी उसको क्या करना पड़ेगा, इसके इस पर्टिकुलर एफसीआरए एक्ट के अंदर रजिस्टर करवाना पड़ेगा। अब ये एक्ट तभी आरबीआई के अंदर नहीं आता, अब बम बनाएंगे कहीं फोड़ेंगे तो इसलिए वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर नहीं आता, वो होम मिनिस्ट्री के अंदर आता है। बस ये दो से चार चीज़ें आपको याद रखनी है। ना अब देखिए कोरोना आने वाला है, डेली कोविड नाइन्टीन के केसेस एक लाख से ज़्यादा हो गए, वर्स्ट सिनारियो है। India reported one lakh sixteen thousand eight hundred thirty six new Covid cases on Thursday, the highest in the more than two hundred days, taking the case load to three three five two five six nine nine according to data released by states and union territories. आपको मेजर चीज़ क्या याद रखनी है कि एक लाख, देखो एक ही दिन में फिर से ओमिक्रॉन के वेरिएंट से तो एक की डेथ भी हो गई, सेवेंटी थ्री ओल्ड वीमेन थी या मैन था, मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, बट आज का एडिटोरियल आया है उसको हम डिस्कस करेंगे। बट एक लाख से ज़्यादा केसेस हो रहे हैं यार एक दिन के पर डे, सोचो कितना ज़्यादा मे बी लॉकडाउन लग सकता है। अब इलेक्शन पांच राज्यों में है तो और ज़्यादा वर्स्ट सिनारियो होगा। पिछली बार अगर मैं कहूँगा सेकेंड वेव आई, फर्स्ट वेव आई, उसके पीछे कारण क्या रहे? इलेक्शन। वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल के चुनाव हुए, पश्चिम बंगाल के चुनाव हुए, बीजेपी लड़ी, उस चक्कर में इतनी ज़्यादा रैलियाँ करी, क्राउडेड रैली, तो हमारी इंटरनेशनल इमेज भी उससे डिस्ट्रॉय हुई। क्यों? क्योंकि श्रीलंका क्या समझता है, म्यांमार क्या समझता है, भूटान क्या समझता है, जो भी पड़ोसी देश हैं कि इंडिया हमें वैक्सीन देगा, बट इंडिया के पास तो खुद के पास वैक्सीन नहीं रही क्योंकि हमारे यहाँ केसेस बढ़ चुके थे। तो ये सब सिनारियो पिछला आ, पिछला कुछ चार पाँच महीने का ये पूरा जियोपॉलिटिकल सिनारियो हमें देखने को मिला। नेक्स्ट न्यूज़ हम करेंगे seasonal fluctuation in darter movement being monitored. यहाँ पर एक मेंशन है स्टेक बर्ड का और ये मिली है भरतपुर बर्ड सेंचुरी, ऑफिशियली इसको क्योलाडियो नेशनल पार्क कहते हैं। अगर कोई कहेगा PRELIMS में, ये याद रखो, देखो भरतपुर बर्ड सेंचुरी, ये तो नॉन ऑफिशियल नाम हो गया, ठीक है, ये ऑफिशियल नाम नहीं है भरतपुर बर्ड सेंचुरी, ये नॉन ऑफिशियल नाम है, ठीक है। कौन सा? Bharatpur bird sanctuary non official नाम है, ओके। अब देखो फिर इसका ऑफिशियल नाम क्या है, क्योलाडियो, ठीक है, क्योलाडियो नेशनल पार्क। इसको हम डिस्कस करते हैं ये क्या है, इससे रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि ये नेशनल पार्क बहुत बार पूछा गया है, क्योलाडियो नेशनल पार्क। नाउ बात करते हैं क्योलाडियो नेशनल पार्क, इसको भरतपुर बर्ड सेंचुरी भी कहते हैं। द क्योलाडियो नेशनल पार्क और क्योलाडियो घना नेशनल पार्क, इसको पहले भरतपुर बर्ड सेंचुरी कहते थे और ये राजस्थान में है। किसके लिए फेमस है? It is a famous avifauna sanctuary that sees thousands of rare and highly endangered birds मिलती हैं। एवीफाउना सेंचुरी है, avian, A V I, avian species कौन सी होंगी? बर्ड स्पीसीज। अभी हमने स्नेक बर्ड देखा था ना, वो कहाँ मिला था? यहीं पर क्योलाडियो नेशनल पार्क में।
और विंटरिंग ग्राउंड है for various migratory waterfowl from Eurasia, North Africa से, अरबियन पेनिनसुला से आते हैं। क्यों रखा गया इसका नाम? It is named after Keoladeo Shiva temple है जो इसकी बाउंड्री में पड़ता है। The park is in danger as a dam has been built on the upstream of Gambhir river. इस पार्क के एक्चुअल में ऊपर अपस्ट्रीम में नॉर्थ साइड को अगर आप जाओगे, उसी नदी के, ये नदी है, ये पार्क है, इसके नदी के अपस्ट्रीम में जनरली जहाँ से ओरिजिनेट होती है उससे कुछ किलोमीटर दूरी पर एक डैम बन रहा है और माना जाता है considered lifeline of sanctuary, but यहाँ पर डेंजर में भी है ये पार्क। अगर ज़्यादा बारिश हो गई है ना तो क्या हो सकता है, बाढ़ आ सकती है। The river now feeds the wetland only when the dam reservoir is full and sluice gates are open. Step wells हैं, हालांकि इतना ज़्यादा जो मैंने पॉइंट दिया है इसके बारे में, ठीक है, कि जो स्टेप वेल होते हैं पानी को कंजर्व करने के लिए, रोकने के लिए, राजस्थान में क्या-क्या उनको बोला जाता है, ठीक है, जैसे दे आर तुर्जी का झलरा जोधपुर। अब आप कहोगे सर UPSC में ये भी पूछा जाएगा, नहीं नहीं, ऊपर ऊपर पॉइंट देख लो ये क्या है, ऊपर ऊपर देख लो ये क्या है, बट ये जनरली राजस्थान से जो लोग देख रहे हैं उनकी राजस्थान पीसीएस में आ सकता है। कौन कौन से टाइप में है, जोधपुर, जयपुर, बूंदी, अलवर, यहाँ पर क्या बोला जाता है, ठीक है। बट आपको एक और चीज़ याद रखनी चाहिए कि पर्टिकुलर किसकी जगह पर नॉर्मल बोल देना, जैसे नागर सागर कुंड, ठीक है, रनी जी का बावरी, ये सब स्टेप वेल्स हैं। स्टेप वेल्स मतलब ऐसे ही जैसे एक मान के चलो नीचे गड्ढा है, नीचे सीढ़ियाँ हैं, थोड़ा सा ऐसा रूम भी है, मतलब पूरा भरा है ऐसे, तो इसी को कहते हैं स्टेप वेल्स, जहाँ पर कुएं के अंदर जैसे टंकी होती है ना, आप हमारे ब्लॉग में देखना जिस टंकी में हम जाते हैं उसमें स्टेप वेल की तरह है वो, तो किसकी जगह में ये कहते हैं। अब यहाँ का जो चांद बावरी राजस्थान में वन ऑफ द कंट्री का लार्जेस्ट और डीपेस्ट स्टेप वेल है। ये नाइन्थ टेंथ सेंचुरी में बनाया गया था किंग चंडा और Pratihara dynasty. As one descend twenty metre to the bottom of well the intense heat dips by five to six degree Celsius, ठीक है, हीट कम हो जाती है जैसे जैसे आप नीचे जाते हो, मतलब गर्मी होती है। देखिए कंट्री का सबसे पहला रॉक म्यूजियम इनॉग्रेट किया गया और जो ये पत्थर हैं about forty six rocks of different sizes have been displayed in garden with description giving the economic and scientific importance of some of them located deep as 175 kilometer from the surface of earth. अब जो ये पत्थर वाला म्यूजियम है, सबसे पहला, देश का सबसे पहला अगर कोई बोलेगा पत्थर वाला रॉक म्यूजियम कहाँ पर है, तो आप कहोगे C S I R N G R I in Hyderabad, ठीक है। तो समझ में आया, C S I R N G R I Hyderabad में ये सबसे पहला रॉक म्यूजियम इनॉग्रेट किया गया। अब now Union Ministry of State for Science and Technology Jitendra Singh inaugurated India's first open rock museum. Different types from different.
States of ages ranging from 3.3 billion years to around 55 million years on campus of CSIR National Geographical Research Institute. तो ये कहाँ पर है? हैदराबाद में है, ये सेटअप किया गया, राइट। इनकी महत्वता क्या है कि ये पत्थर यार 175 किलोमीटर डीप इतने सारे नीचे से निकले हैं। अब इनकी इम्पोर्टेंस होगी ना यार कि उसके बेसिस पर हम डाइवर्स कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं कि ये पत्थर कितने ज़्यादा पुराने हैं और अंदर के, ठीक है, कोर में, क्रस्ट में, मेंटल में जो भी लेयर आ रही है, चाहे एटमॉस्फेयर में या लिथोस्फीयर की, उसके बारे में कंप्लीट नॉलेज इससे मिल सकती है और लोगों को जानकारी मिलेगी। जो आर्कोलॉजिस्ट हैं उनके लिए तो ये एक बेस्ट मतलब डेस्टिनेशन प्लेस ही हो जाता है फिर, जिसको इतिहास से प्यार रहता है, राइट। चलिए, इसमें ज़्यादा जानकारी है नहीं। ओपन रॉक म्यूजियम सबसे पहले कहाँ इनॉग्रेट हुआ? फिर हैदराबाद में। नाउ बात करते हैं आज के एडिटोरियल की। देखिए, सबसे पहला एडिटोरियल आपको ना ही इसके नोट्स बनाने हैं, सिर्फ ये जानना है कि कितना जो ये मैटर है बहुत ज़्यादा कंसर्न वाला है। Omicron mild nature is more due to the protection offered by vaccine. Now यहाँ पर मैं बात करूँगा India records its first death caused by the Omicron in a fully vaccinated person. कहाँ? राजस्थान में 2021 में। The seventy third year old man with comorbidities, मतलब उसको ऑलरेडी से पहले कोई बीमारी थी, उसके बेसिस पे 73 ओल्ड मैन जो है उसकी डेथ हो गई। तो सोचो कितना ज़्यादा कंसर्न है, 1 लाख केसेस डेली आ रहे हैं, लॉकडाउन में भी लग सकता है, 5 राज्यों में इलेक्शन है, बहुत ज़्यादा वर्स्ट सिनारियो होने वाला है। किस तरह से कम कर सकते हैं? एज एन एनजीओ आप काम कर सकते हैं। जो लोग न्यूज़पेपर देख रहे हैं, अभी मैं, अभी आगे के हमारे दूसरे प्लान्स भी हैं पॉलिटिक्स से भी रिलेटेड है, मैं आपको कुछ 4-5 दिनों में कुछ एक्साइटेड भी मिलेगा और कुछ समाज में हम ये ट्राई करेंगे कि कैसे चेंज आ सकते हैं। मैं एज ए सॉल्यूशन क्या बताऊंगा, वही सॉल्यूशन अगर आप लिखेंगे या आप अपने तरीके से सोचेंगे तो आपका एक अच्छा आंसर राइटिंग हो सकता है। जैसे एक एनजीओ की तरह हम काम कर सकते हैं, सोशल मीडिया में अवेयरनेस कैंपेन चला सकते हैं। तीसरा, इलेक्शन से रिलेटेड जो आ, लोग हैं तो एज ए एनजीओ हम प्रेशर बना सकते हैं कि पॉलिटिकल कैंपेन, और ट्राई ये करो कि आप ऑनलाइन ज़्यादा करो, लोगों के पास फ़ोन है, आप डायरेक्ट कैंपेनिंग मत करो। वेस्ट बंगाल में ऐसा पीछे रीज़न था, तो ऐसे रीज़न आपके पास डायरेक्टली आने चाहिए। नाउ तो ये एडिटोरियल में यही सॉल्यूशन होंगे, इसमें आपको कुछ करना है क्या नहीं, ठीक है। ये टेनिस से रिलेटेड है, स्पोर्ट्स से related. The politics of minimum support price. अब मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता क्या है, बहुत सिंपल है। देखो यार, मैं कोई किसान हूँ, फसल बोता हूँ, मुझे सरकार बोल देती है कि आपकी फसल एक क्विंटल बारह सौ रुपये की ली जाएगी गेहूं की।
मैं कहूँगा ठीक है बो देता हूँ। अब सरकार मेरे से बारह सौ रुपये का क्विंटल ले गई, अलग अलग अपने जैसे सस्ते गल्ले के राशन मिलते हैं ना, बाद में मेरे ही गेहूँ आप लोगों को बाद में सब्सिडी के तौर पर सरकार देती है, यही सरकार का काम है। बट क्या मेरे को बारह सौ रुपये मिलेंगे ही मिलेंगे या सरकार देगी ही देगी, उसके पीछे कोई कानून है क्या? नहीं, अभी तक मिनिमम सपोर्ट प्राइस के लिए कोई लीगल कानून बना ही नहीं है। तो अभी मैं तो ये कहूँगा यार, एक मुद्दा हमारा ये भी होना चाहिए, जिस भी आप पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करें या जिस भी पॉलिटिकल पार्टी से आप डील करें, तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस हम देंगे। जो स्टेट एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ होती हैं, जैसे सरकारी मंडियां होती हैं ना, जैसे उत्तराखंड में भी होंगी सरकारी मंडी, तो उसमें हम ये इंश्योर करेंगे कि किसानों को एमएसपी मिलनी चाहिए, तो किसान का भी फ़ायदा होना चाहिए, राइट। तो पर्टिकुलर ये पूरा आर्टिकल एमएसपी से रिलेटेड है। अब जब एमएसपी के लिए लीगल कानून की जब भी बात आएगी तब हम इसको और ज़्यादा डिटेल में जानेंगे। कमेंट बॉक्स में ये बताइए, एमएसपी ठीक है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस है जो मैंने बोला है, एक क्विंटल बारह सौ रुपये का मिलेगा सपोज, ठीक है, बारह सौ रुपये का एक क्विंटल जा रहा है, तो ये रिकमेंड कौन करता होगा? हालांकि सरकार एक्सेप्ट करती है, बट ये रिकमेंड कौन करता होगा ये आपको बताना है, ठीक है। इसका आंसर हम कल बताएंगे। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आता है रिगार्डिंग द टोबैको इंडस्ट्री। अब यहाँ पर सिर्फ मैं कोई नेगेटिव पॉइंट या फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन बताऊंगा जो कि आप अपने आ, अपने मतलब पॉइंट को, आप सबको तो पता है टोबैको से हेल्थ के कितने ज़्यादा इम्प्लीकेशन आते हैं, बट क्या अपने पॉइंट को प्रूव करने के लिए आपके पास कोई डेटा है सरकार का? आंसर है यस, जो आंसर हम आपको देंगे। देखिए भारत की मैं बात करूं, हर एक साल में तेरह लाख लोग सिर्फ टोबैको प्रोडक्ट को यूज़ करने से मारे जाते हैं। Annual economic burden tobacco use का एस्टिमेट किया जा रहा है करीबन करीबन एक लाख सतहत्तर हज़ार करोड़ रुपए, जो कि which is more than one percent of India GDP। समझ रहे हो, इंडिया की जीडीपी से भी ज़्यादा इकोनॉमिक बर्डन आ रहा है लोगों पे। अब कैसे आ रहा है आप कहोगे सर इतना कैसे, हमारी जीडीपी से भी ज़्यादा ऐसा कैसे? यार अब मान के चलो टोबैको प्रोडक्ट से तेरह लाख इंडियंस की हर वर्ष मौत हो रही है। सोचो किसी को कैंसर हो रहा है, किसी को दूसरी बीमारियां हो रही हैं, तो सभी के घर में जो शिक्षा के क्षेत्र में आ, पैसे उनको लगाने चाहिए वो हॉस्पिटल में जा रहे हैं, किसी को स्कूल ड्रॉप आउट करना पड़ रहा है। तो सोचो इकोनॉमिक बर्डन कितना ज़्यादा, जो जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर सकते थे वो तो पढ़ ही नहीं पा रहा ना ये बच्चा, right. About 27 crore people have age of 15 years and 8.5% of school going children 13 से 15 years वो टोबैको का सेवन करते हैं भारत में, सिर्फ तेरह से पंद्रह एज में भी, ठीक है। और साथ ही साथ में ये लिखा है there is no doubt that tobacco use highly detrimental to public health, ठीक है। अब इसका सॉल्यूशन क्या बताया, ये तो फिर पॉइंट प्रूफ करने के लिए मैंने बता दिया आपको, ठीक हो गया, आपका आंसर बन गया। दूसरा मैं सॉल्यूशन बता दूंगा। सॉल्यूशन बहुत सिंपल है कि टैक्स लगाओ यार, ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स लगाओ। तो सर्वे ने ये पाया है बहुत सारे लोग क्विट तो नहीं करते बट बहुत हद तक जो एक तरह से टोबैको का कंजम्पशन कम कर देते हैं और उसी के चलते उनकी आदत भी कम हो जाती है। एक तरह से when tobacco product become more expensive people either quit, या तो छोड़ देंगे यूजिंग देम और यूज़ देम लेस, उसको कम यूज़ करना शुरू कर देंगे। तो एक बेहतरीन तरीका ये है। तो मैं मैनिफेस्टो में ये भी आ, बात करना चाहूँगा, पर्टिकुलर सॉल्यूशन ये भी देना चाहूँगा। अगर मैं किसी कमेटी में होता तो आप भी कुछ इस तरह से सोचें कि अगर आप किसी कमेटी में होते तो आप क्या करते, तो आप कहते कि आप तम्बाकू का जो सेवन है वो कम करें। ठीक है, तम्बाकू का सेवन कैसे कम कर सकते हैं? हम एक बिल ला सकते हैं या हमारा मैनिफेस्टो हो सकता है। जैसे अगर हम किसी पार्टी के साथ जुड़ रहे हैं या आप इंडिपेंडेंट पार्टी भी जोड़ रहे हो, अभी ये आपको सरप्राइज़ भी मिलने वाला है, हम भी ऐसा ही कुछ इनिशिएटिव शुरू करने वाले हैं जिससे कि समाज में ईजिली वेलफेयर हो सके। मैं समाज के साथ जुड़कर कैसे वेलफेयर कर सकते हैं, बहुत सिंपल सी बात है। टोबैको इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग रिसेंट रिपोर्ट ये कहती है कि representative body of cigarette industry it would said that illicit cigarette volume in India has grown by 44%। बहुत बार देखो, एक तो कंपनी बनाती है, एक होता है नकली टोबैको बनाना, उसका चौवालीस प्रतिशत तक वो बढ़ चुका है। तो हमारी दो सॉल्यूशन होंगे, एक तो यार हम ये काम कर सकते हैं कि पुलिस यही चेक करे जो नकली टोबैको तम्बाकू बना रही है उस पर छापेमारी करे, पहला सॉल्यूशन ये होगा। दूसरा मैं ये कहूँगा कि हमारा ये भी काम रहेगा कि जो से, जैसे राज्य में कोई सिगरेट आती है तो उस सिगरेट पर टैक्स ज़्यादा लगा देना चाहिए सरकार को, ताकि लोग कम उसका सेवन कर सकें, क्योंकि इकोनॉमिक बर्डन आप सबको पता ही है क्या है। The estimate percentage of illicit market for cigarettes in India is far lower than the countries out there and well known the world average 11.2%, right. India had no significant tax increase on any of the tobacco product. जब से जीएसटी लागू हुआ है 2017 से कोई ऐसा बड़ा इंक्रीजमेंट नहीं देखने को मिला है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा यही एक लाना पड़ेगा सुझाव कि जीएसटी हमें टोबैको प्रोडक्ट में टैक्स को बढ़ाना चाहिए ताकि कम से कम लोग टोबैको का यूज़ करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग शिक्षित रहें, समाज को सुधारें। ठीक है। नाउ नेक्स्ट ओपेड पेज का आर्टिकल करते हैं, is it right to increase the age of marriage of women 21। इसको हम पूरे जो आर्टिकल नोट्स हैं उसको हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। हम बात करते हैं raising legal age of marriage for women prelims के लिए, चाइल्ड मैरिज या जेटली टास्क फोर्स क्या है, मेंस के लिए क्या प्रोज और कौन से हैं, राइट। तो यहाँ पर क्यों न्यूज़ में रहा, already prohibition of child marriage act 2006 को बदलने की बात की गई जिसमें 18 से 21 वर्ष उनकी की जाएगी। अब देखिए लीगल फ्रेमवर्क क्या है मिनिमम एज फॉर मैरिज का। सबसे पहला जो एक्ट आया था वो आया था शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस में, जिसमें मिनिमम एज महिलाओं की बढ़ा देने की बात कर रहे हैं। It was later renamed as child marriage restraint act उन्नीस सौ उनतीस। उन्नीस सौ अठहत्तर में ये कानून पास हुआ ताकि हमारी जो मैरिज एज है अठारह से इक्कीस कर दी जाए।
मैरिज एज के अलग अलग धर्मों में अलग अलग प्रोविजंस हैं। हिंदुओं के लिए हिंदू मैरिज एक्ट 1955 में 18 साल तय करता है, 21 साल ग्रूम के लिए, मतलब वर के लिए, वधू के लिए 18 साल। इस्लाम में marriage of a minor who has attained puberty, तो इस्लाम में तो ऐसा नहीं है कोई एज मैटर नहीं करती, जब वो प्यूबर्टी अचीव कर लेगी तो मतलब कोई ऐसा लीगल तरीका नहीं है। स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन में and the prohibition of act 2006 also prescribe 18 से 21, इसके लिए कानून बने गए हैं, बट इस्लाम में उनका अपना पर्सनल लॉ चलता है। प्रोज फ़ायदे क्या हैं, वीमेन और चाइल्ड वेलफेयर होगा, जो ड्रॉप आउट्स हैं वो अच्छा होगा, चाइल्ड मैरिज को टैकल कर सकते हैं। कॉन्स क्या होंगे, मतलब नेगेटिव या चैलेंजेस क्या हैं, difficulty in fighting child marriage को, the implementation of child marriage law is difficult. सबसे पहले तो यही है, कानून इंप्लीमेंट करना डिफिकल्ट है। राजस्थान के बहुत सारे गाँव में अभी चाइल्ड मैरिज की जाती है, तो ये पर्टिकुलर हमने डेटा दे दिया। अब लास्ट में क्या हम कर सकते हैं, while child marriage has decline, child marriage कम हुई है एन एफ एच एच एस का जो रिसेंट डेटा है उसका, ठीक है, ये चीज़ हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया, वही चीज़ रिपीटेड यहाँ पर कॉपी पेस्ट हो गई है। एजुकेशन बूस्ट करेंगे, स्किल बूस्ट करेंगे, मास अवेयरनेस प्रोग्राम चलाएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ जितनी भी एक्ट्स और स्कीम है वीमेन से रिलेटेड वो यहाँ पर हैं। देखो, निर्भया फंड, आईसीडीसी, महिला पुलिस वॉलंटियर, उज्ज्वला योजना, one stop centre scheme, Sudhar Grih, C box, universalisation of women, mission for protection empowerment, nodal ministry, Sabla, Beti Bachao Beti Padhao, Nari, e Samvad portal, ये सब। Now mister president concern over security lapse, president Ramnath Kovind ने एक्सप्रेस की किया serious concern over the breach in prime minister Narendra Modi security. जब पंजाब को, पंजाब के जो सीएम हैं मिस्टर चन्नी जी, उनके बेसिस पर कोई सिक्योरिटी ब्रीच नहीं हुआ है, बट पीएम मोदी को आगे किसानों ने रोक दिया था रास्ता और पर्टिकुलर उनको 15 से 20 मिनट तक अपना शो भी कैंसिल करना पड़ा जहां पर भी वो रैली करने जा रहे थे। तो ये सिक्योरिटी ब्रीच का मामला है। पर हमने कल देखी थी वीआईपी सिक्योरिटी किनको मिलती है, तो सबसे पहले जो एसपीजी होती है वो सिर्फ प्रधानमंत्री को मिलेगी और उनकी इमीडिएट फैमिली को मिलेगी, बाकी होती हैं Z, Z plus, Y, X, ठीक है। ये सिक्योरिटी होती है, कांस्टेबल बढ़ते रहते हैं, आर्मी ऑफिसर बढ़ते रहते हैं, ठीक है। एक लाख केसेज आ चुके हैं। नाउ लास्ट बात करते हैं वर्ल्ड लेवल की। वर्ल्ड लेवल पर कोई काम की चीज़ है क्या? Biden rips into Trump in January, वही पॉलिटिकल कैंपेन की बात की जा रही है। इमरान खान जाने वाले हैं चाइना ताकि इन्वेस्टमेंट की उनको ज़रूरत है। नॉर्थ कोरिया अपना हाइपरसोनिक मिसाइल टेस्ट कर रहा है। हाइपरसोनिक मिसाइल क्या होती है? देखो हाइपरसोनिक साउंड से रिलेटेड है वो, ठीक है, साउंड से रिलेटेड है। आंसर आपको कमेंट बॉक्स में दो आंसर, इंगेजिंग आपको बनाना पड़ेगा। नाउ बिजनेस की न्यूज़ करते हैं। Bank asset quality at risk from COVID nineteen third wave, वही है यार, एसेट इंडिया में कोई इन्वेस्ट करना नहीं चाहेगा क्योंकि डेली के बेसिस पर एक लाख केसेस आ रहे हैं, तो उसी के बेसिस पर बैंक के एसेट भी डिस्ट्रॉय होते रहते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे। बाकी at the end seven five zero five one three four eight nine one all over India के बेस्ट अफोर्डेबल क्वालिटी प्लान्स लेने के लिए आप इसी नंबर पर व्हाट्सएप, गूगल पे, फ़ोन पे, टेलीग्राम इसी नंबर पर कर सकते हैं। Thank you, have a nice day.